हाय एवरीवन गाइस, आज हम बात करते हैं pi की, एक राज की बात, एक israar की बात, एक mystery की बात, एक रहस्य राज यानी कि pi, जिसको हम पी आई लिखते हैं, उसको अगर उल्टा हम पढ़े I P तो इसको इम्पॉसिबल भी पढ़ सकते हैं अपना ट्रिक के रूप में, क्योंकि उसका मान बाईस बटे सात इम्पॉसिबल नहीं है, हाँ लगभग है, अप्रॉक्स में है बाईस बटे सात। तो इन सब बातों को हम विशेष चर्चा के रूप में एक वीडियो लेकर के आए हैं और उस वीडियो को चले हम शुरू करते हैं। गाइस, pi, हम pi की बात करते हैं। pi का वैल्यू हम और आप कभी 3.14 और कभी बाईस बटे सात हम ट्वेंटी टू बाई सेवन इस्तेमाल करते हैं। जैसा इंस्ट्रक्शन होता है गणित मैथ्स में, हम वैसा इसका वैल्यू को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन याद रहे, pi is not equal to 3.14 and pi is not equal to twenty two by seven, यानी pi 3.14 के बराबर है और ना ही pi बाईस बटे सात के बराबर है। हाँ, अप्रॉक्सीमेट है, लगभग बराबर है, लेकिन हम इसको एग्जैक्ट बराबर नहीं कह सकते हैं। अब हम pi की बात आगे बढ़ाना चाहते हैं। pi की बात जहां तक है तो pi, ये जो शब्द है pi, pi एक्चुअल में एक ग्रीक भाषा के सोलहवें, सोलहवें अक्षर pi है। ग्रीक यानी यूनान, यूनान का भाषा का सोलहवां अक्षर pi है। जैसा कि अल्फाबेट ए बी सी डी में सोलहवां अक्षर पी होता है, उसी तरह pi ग्रीक भाषा का सोलहवां अक्षर है। pi का मान हम जब निकालने के लिए आगे बढ़ते हैं तो इसका मान कभी खत्म ही नहीं होता, आते ही रहता है, आते ही रहता है। इसलिए मैं pi के लिए pi की एग्जैक्ट वैल्यू आज तक कोई भी निकाल नहीं पाया है। यहाँ तक कि Super Computer भी इस मामले में नाकाम रहा। दरअसल pi की वैल्यू एक Irrational नंबर है, इसलिए pi को भी Irrational माना जाता है। इसकी वैल्यू कभी रिपीट नहीं हो सकती और ना ही टर्मिनेट। अब आइए pi बटे सात पर देखिए, जब हम बाईस बटे सात, बाईस को सात से भाग देंगे ना, तो हमें three point one four two eight five seven one four two eight six इस तरह से वो हमारा वैल्यू आएगा। pi की असल वैल्यू जो है वो equal to pi equal to अगर हम निकालें उसकी असल वैल्यू तो three point one four one five nine two six five three five eight nine seven nine three two so on dot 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 to infinity, मतलब मान इसका निकलते रहेगा, निकलते रहेगा, निकल। ये तो छोड़ दीजिए, सबसे हैरानी की बात तो यह है कि Super Computer ने इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू पाँच trillion, super value, super computer ने इसकी वैल्यू पाँच ट्रिलियन यानी पाँच हजार बिलियन यानी कि पाँच लाख करोड़। सबसे ज़्यादा ताज्जुब की बात यह है कि अभी भी वैल्यू निकलना बंद नहीं हुआ। pi की वैल्यू अभी तक टू इन्फिनिटिव है, समाप्त नहीं हो सका। आप पाँच ट्रिलियन का वैल्यू समझ लें, एक ट्रिलियन बराबर होता है एक हज़ार billion, one trillion is equal to one thousand billion और five trillion is equal to five thousand billion, यानी पाँच ट्रिलियन यानी पाँच हज़ार बिलियन, यानी कि एक हज़ार बिलियन बराबर होता है एक लाख करोड़, एक हज़ार बिलियन बराबर एक लाख करोड़, तो पाँच हज़ार बिलियन यानी पाँच लाख करोड़। इतना ज़्यादा वैल्यू निकालने के बाद भी अभी भी निकलते रहा, यानी कंप्लीट नहीं हुआ, अभी भी मान निकलना बंद नहीं हुआ। तो चलें, pi डे भी मनाया जाता है, इसके बारे में मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ। शायद आप सुने हो या ना सुने हो, हो सकता है सुने हो, हो सकता है ना भी सुने हो। चौदह मार्च जो है ना वो pi डे मनाया जाता है चौदह मार्च को। ये तो रहस्य की बात है कि नहीं बताइए, क्यों रहस्य की बात है मैं ये भी बता देता हूँ, क्योंकि एक चीज़ और हम जान लें कि इसका भी एक फिक्स्ड टाइम है चौदह मार्च को। क्या फिक्स्ड टाइम है भाई? वो है एक बजकर उनसठ मिनट दोपहर। फिर आप pi की वैल्यू पर नज़र डालें तो pi का वैल्यू है three point one four one five nine जो कि इस्तेमाल किया जाता है। तो ये कहाँ से रिलेटेड है, क्या बात है, क्या रहस्य है, क्या राज है, क्या mystery है, हमें तो नहीं पता। आपको अगर मालूम हो तो आप कमेंट ज़रूर करिएगा। हाँ, मुझे ये पता है कि हमारा जर्मन फिजिशियन अल्बर्ट आइंस्टाइन का जन्म चौदह मार्च को ही हुआ था। कब? अठारह सौ उन्नासी ईस्वी में, 1879। ये इत्तेफाक है कि मिल रहा है या फिर उनके वजह से इधर रखा गया टाइम, ये सब कुछ नहीं मालूम। हाँ, एक और इत्तेफाक है कि Stephen Hawkins का देहांत जो कि हाल ही के साल में, अ, दो हज़ार अठारह में चौदह मार्च को ही हुआ था। तो ये तो खैर बात की बात है कि इत्तेफाक है कि ये भी चौदह मार्च, लेकिन आप ये जान लें कि चौदह मार्च सत, अ, अठारह सौ उन्नासी ईस्वी को उनका जन्म हुआ था अल्बर्ट आइंस्टाइन का। पता नहीं क्या रिलेशन है, लेकिन यह एक रहस्य है, अब तक पता नहीं चला। अगर पता चलेगा तो मैं ज़रूर बताऊंगा, लेकिन आपको पता चले तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अब आप इन दोनों का कॉमन भी आप याद रखने के लिए रख सकते हैं कि अल्बर्ट आइंस्टाइन का जन्म अठारह में 14 मार्च को, Stephen Hawkins का देहांत 18 मार्च, 14 मार्च को 2018 को। तो ये अठारह सौ उनासी और 2018, 18 18 कॉमन है ना। हाँ, एक बात और बता दूं, इन सबसे बहुत पहले, सबसे पहले कहिए इसको, सबसे पहले pi का प्रयोग करने वाले William Jones हैं। उन्होंने 1706 ईस्वी में पहली बार इसका प्रयोग किए थे, जो कि एक गणितज्ञ थे। तो pi का वैल्यू और pi का एग्जैक्ट वैल्यू के बारे में मैंने बहुत कुछ आपको बता दिया। अब मैं आगे आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ। पुराने ज़माने में पहिया बनाने पर बिल्कुल गोल नहीं बनता था, क्योंकि पहिए जैसा कोई शक्ल दे करके किसी को लुढ़काने में, आगे बढ़ाने में आसानियां होती थी, इसलिए उसको पहिए का रूप दिया जाता था, लेकिन ये बन नहीं पाता था। लेकिन आखिरकार बना। जब पूरा पहिया जब गोल बन गया तब यह पाया गया कि पहिया तभी पूरी तरह से गोल होगा, पहिया तभी पूरी तरह से गोल होगा जब इसकी paridhi यानी circumference और इसका diameter यानी कि vyas का अनुपात एक नियत, एक नियतांक हो, एक स्थिरांक हो, एक कांस्टेंट नंबर हो। यानी पहिया छोटा हो या बड़ा, कुछ भी हो, इस कांस्टेंट का मान हमेशा सेम रहती है। कहने का तात्पर्य यह है गाइस कि यदि vyas की लंबाई 7 मीटर हो तो paridhi 22 मीटर होगी, अर्थात 3 गुना से थोड़ा अधिक। जैसे मान लिया जाए कि कोई एक circle है जिसकी vyas है 7 मीटर तो paridhi हो गया 22। अगर उसकी vyas होगा 14 मीटर तो paridhi होगा 44 मीटर। अगर उसका vyas होगा 21 मीटर तो paridhi होगा 66 मीटर। अगर उसका vyas होगा 28 मीटर तो paridhi होगा 88 मीटर मीटर। इस तरह से आप आगे चलते जाएं, यानी overall pi equal to C by D और C by D equal to constant. तो हम यहाँ पर एक और वैल्यू आपको बताते चलें कि pi equal to C by D, D यानी diameter, और diameter एक्चुअल में क्या है, डबल आर, यानी कि टू टाइम्स ऑफ, रेडियस, यानी उसको हम लिख सकते हैं two R C by two R. अब अगर हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से pi के साथ टू आर को मल्टीप्लाई कर दें तो टू pi are होगा। तो राइट साइड में क्या बचा, ओनली सी बचा, ओनली सी। तो pi two pi R equal to C, C क्या है, circumference. तो इस तरह से circumference यानी paridhi का वैल्यू टू pi are होता है। ये भी मैंने चलते चलते आपको बता दिया, लेकिन इसे भली भांति जान लें कि pi is not equal to बाईस बटे सात, एग्जैक्ट बाईस बटे सात नहीं होता है, हाँ लगभग बराबर होता है, अप्रोक्सीमेट होता है।
अब मैं आपको ये भी बता दूं कि जैसा कि मैंने कहा कि अगर कांस्टेंट इक्वल यानी स्थिरांक है तो आप यहाँ से निकाल सकते हैं। जैसा मैंने अभी कहा कि 22 मीटर अगर paridhi हो और 7 मीटर vyas हो, यानी कि 7 मीटर vyas रहने पर paridhi 22 मीटर होगा ही, 14 मीटर, अ, vyas रहने पर paridhi 44 मीटर होगा ही, और 21 मीटर vyas रहने पर छियालीस, छियास, छियासठ मीटर paridhi होगा ही, और इसी तरह 28 मीटर vyas रहने पर 88 मीटर paridhi होगा ही। यानी pi equal to C by D, pi equal to C by D. हमने यहाँ पर एक चीज़ देखा कि ये जो सी बाई डी है बाईस बटे सात, अगर हमने चौवालीस बटे चौदह और छियासठ बटे इक्कीस और अट्ठाईस, अट्ठासी बटे अट्ठाईस को ऊपर नीचे हम अगर काटें, हम डिवाइड करें 2 से, 3 से, 4 से, जहाँ से जो, अ, डिवाइड जाएगा ऊपर नीचे सेम, उम, टेबल से, तो हमें यह प्राप्त होगा कि सब में बाईस बटे सात ही आ रहा है। यही है स्थिरांक, यही है कांस्टेंट। अब हम बात करते हैं कि, कि आपको यह वीडियो कैसा लगा, आप कमेंट करें, आप ज़रूर और ज़रूर कमेंट करें और शेयर करें, लाइक करें। अगर सब्सक्राइब नहीं किए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो बस अब तक के लिए बस इतना ही। अब मैं आपसे विदा चाहता हूँ। Thank you for watching.